हेलो एवरीवन, तो आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे GLACIERS IN Jammu and Kashmir। तो जम्मू एंड कश्मीर रीजन में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ग्लेशियर्स कौन से हैं, उनकी लोकेशन क्या है, वो किस रिवर को ड्रेन करते हैं, इस लेक्चर में हम वो पढ़ेंगे। So let's start. तो पहला ग्लेशियर जो हम पढ़ेंगे आज वो है Baltoro glacier. Baltoro glacier basically कहाँ लाई करता है? ये जम्मू एंड कश्मीर के बाल्टिस्तान एरिया में लाई करता है and it is on the southern slopes of central Karakoram range. तो काराकोरम रेंज के सदर्न स्लोप पर ये लोकेटेड है। It is the second largest glacier in the Himalayan region, जिसकी लेंथ आप देख सकते हैं 62 किलोमीटर है। और बेसिकली ये रिवर एक रिवर को ड्रेन करता है, उसको वाटर प्रोवाइड करता है। उस रिवर का नाम है Shigar river. So your Baltoro glacier provides water to the Shigar glacier. Baltoro glacier के दो ट्रिब्यूटरी ग्लेशियर भी हैं, जिसका नाम है गाशरबम और एक का नाम है माशरबम। तो गाशरबम माशरबम बेसिकली इसके दो ट्रिब्यूटरी ग्लेशियर्स हैं। और ये ग्लेशियर को एक रीजन है जिसका नाम है सकरदू, उसके थ्रू भी एक्सेस किया जा सकता है। और ये सकरदू कहाँ लाई करता है? It lies in Ladakh. अब हम बात करेंगे बियाफो ग्लेशियर की। बियाफो ग्लेशियर भी बाल्टिस्तान एरिया ऑफ J&K में लाई करता है on the southern slopes of Karakoram range. इसकी लेंथ 60 किलोमीटर है और ये भी शिगर रिवर को वाटर प्रोवाइड करता है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ नोट करने लायक है, यहाँ पर कोई भी वेजिटेशन बिल्कुल भी नहीं है। अब हम बात करेंगे हिस्पर ग्लेशियर की। ये भी बाल्टिस्तान एरिया में लाई करता है on the southern slope of Karakoram range. It is the third largest glacier in the Himalayan region. इसकी लेंथ भी 60 किलोमीटर है और यहाँ पे दो, इसके दोनों साइड पे स्मॉल स्मॉल ग्लेशियर्स लोकेटेड हैं और यहाँ पर भी कोई वेजिटेशन बिल्कुल भी नहीं है। ये भी आपके शिगर रिवर को वाटर प्रोवाइड करता है। अब हम बात करेंगे नुब्रा ग्लेशियर के बारे में। तो नुब्रा ग्लेशियर जो बेसिकली लद्दाख रीजन में लाई करता है on the southern slope of again Karakoram range, और ये कहीं ना कहीं नुब्रा रिवर को वाटर भी प्रोवाइड करता है। और ये वही नुब्रा रिवर है जो अल्टीमेटली श्योक रिवर में मिल जाती है। तो श्योक रिवर की ट्रिब्यूटरी है आपकी नुब्रा। इसके नॉर्थ वेस्टर्न स्लोप और साउथ ईस्टर्न स्लोप में आपको छोटे-छोटे कुछ ग्लेशियर्स मिलेंगे। This is the important या सिग्निफिकेंस ऑफ नुब्रा ग्लेशियर। अब हम बात करेंगे रिमो ग्लेशियर के बारे में। तो रिमो ग्लेशियर जो है बेसिकली वो थ्री ग्लेशियर के ग्रुप से बना है, जिसका नाम है नॉर्थ, सेंट्रल और साउथ। और ये बेसिकली सियाचिन ग्लेशियर के ईस्ट में लाई करता है। तो अगर आपसे कोई पूछे रिमो ग्लेशियर की लोकेशन क्या है, it is on the eastern side of the Siachen glacier. और रिमो ग्लेशियर ही जो है वो आपके श्योक रिवर का सोर्स है, उसी को वाटर प्रोवाइड करता है।
अब हम बात करेंगे साल्टोरो ग्लेशियर की। साल्टोरो ग्लेशियर जो है वो इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर पर लाई करता है, नियर द माउंटेन बेसिन जिसका नाम है साल्टोरो मासिफ। और ये ग्लेशियर बेसिकली साल्टोरो रिवर के किसी एक स्ट्रीम्स, उसकी दो स्ट्रीम्स है, उसमें से एक स्ट्रीम को ये वाटर प्रोवाइड करता है। अब हम बात करेंगे the very famous Siachen glacier. It is located on the north central part of J and K on the northern slopes of Karakoram region and it is the largest glacier in the world outside the polar region. तो अगर आपसे कोई पूछे पेपर में कि पोलर रीजन के बाहर अगर कोई लार्जेस्ट ग्लेशियर है तो वो आपका सियाचिन ग्लेशियर ही होगा। इसकी लेंथ आप देख सकते हैं 72 किलोमीटर है और ये ग्लेशियर वाटर प्रोवाइड करता है किसी रिवर को जिसका नाम है शक्सगम रिवर, जो कि काराकोरम रेंज के पैरेलल फ्लो करती है और वो अल्टीमेटली तिब्बत में एंटर कर जाती है। तो शक्सगम कहाँ, शक्सगम रिवर कहाँ एंटर करती है? ये एंटर करती है तिब्बत में। तो सियाचिन ग्लेशियर के कुछ ट्रिब्यूटरी ग्लेशियर्स भी हैं, इसका नाम है मैमास्तोंग और शलकर कॉटन। सो, जैसा कि आप इस मैप में देख सकते हैं, हमने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ग्लेशियर्स की लोकेशन मार्क की हुई है। तो पहले हम बात करेंगे ऑन द लद्दाख रीजन। तो ये है आपके सियाचिन, रिमो एंड नुब्रा, जो आपके लद्दाख रीजन के पास है। और ये तीन ग्लेशियर हिस्पर, बाल्टोरो और बियाफो, ये बेसिकली आपके बाल्टिस्तान वाले रीजन में लाई करते हैं, Baltistan. So these are the important GLACIERS IN J&K and thank you.